हाँ हैकर है क्या ये? तुझे बोल रहे गंदा मार रहा है सत्ताईस किलो हैकर।
तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरा न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG the mobile game play video में। यार इसमें तो मतलब हैकर हुकर पता नहीं क्या ही क्या बोल दिया जाता है मुझे, मतलब मैं सुन नहीं पता, लेकिन हमारे भाई की पेटी बनेगी तो हाँ सब कुछ पता चलता रहेगा। और फिलहाल के लिए जोर जा रखे हैं और यार इसमें जो झाड़ी में एडजस्ट होंगे ना भाई, मतलब मुझे खुद विश्वास नहीं होता कि भाई कैसे कैसे गोली लग सकती है। तो हाँ यार स्नाइपिंग भी दबा के होने वाली है। अब पहले वो बंदा भाई गायब हो हो के पता नहीं आगे होके बढ़ रहा था। मैं स्कोप खोलता हूँ भैया छह एक्स लगा पड़ा है फुल जूम। मैंने बोला यार बगैर स्कोप पेलना पड़ेगा इसे। अब हमारे ये भाई किसी से तो टीपीपी ले रहे थे और जिनसे भी टीपीपी ले रहे थे ना भाई, उन लोगों से अब हमारी फाइट भिड़ने वाली है और गलत ही सीन होंगे। और यार मानो या ना मानो, मतलब कोई भी ए टू जेड कोई भी ये जो एसएमजी होती है ना भाई, ये टोमी गन लगा लो, ऊजी, हाँ यूएमपी का भी नाम लेना पड़ेगा यार, इन पे सप्रेसर की आवाज क्या ही आती है भाई, सेटिस्फैक्शन पूरा मिल जाता है भाई ये आवाज सुन के। खैर सप्रेसर वगैरह लगे पड़े हैं और आगे से चार बंदे आ रहे हैं अपने पे, फिर भी मैं अंधा रस करता हूं आगे।
राइट में है यार। और ओपी एक और आ गया।
अब यहां पे मैं इतनी गहरी सोच में फंस गया था ना कि भाई किसे पेलू पहले, आगे से बंदा आ रहा है उसे पेलू या इसे पेलू जो मेरी टीममेट की पेटी बना रहा है। तो मैंने बोला यार क्यों ना दोनों को पेल देते हैं, और सब कुछ गलती में हुआ है। और उसके बाद हमारा आखिरी बंदा सपेरा नहीं सांप बन चुका था। मतलब भाई क्यों, ठीक है क्या सोच के वो सांप बना, रिवाइव करने की कोशिश भी नहीं की मेरे ख्याल से भाई ने, सांप बन गए यहाँ पे। तो उनकी सांप की तो पेटी बनी चुकी है, साथ ही साथ अपना टीममेट भी जिंदा है, लेकिन ज्यादा देर तक नहीं, क्योंकि यार आपको पता है जब किस्मत में यार पेटी बनना लिखा हो ना तो चाहे कुछ भी हो जाए यार पेटी बन के ही रहती है। तो फिलहाल यहाँ पे मैं चौड़ में ओपन में बिल्कुल खड़े होके लूट रहा होता हूं ऊपर कंटेनरों के, और इतने में ही मुझे एक और मेरी तरह चौड़ में बंदा दिखता है आगे।
और देखो बंदा नॉक हुआ है और धैड़ पैड पीछे की तरफ कट लिया, वो तो इसके टीममेट होंगे जरूर। और यहाँ पे मैं देखता हूँ कि यार मेरी एम फोर की एमओ खत्म होने वाली है, तो मैं टोमी गन दोबारा उठाता हूँ और आगे बढ़ता हूँ।
ये है ये है। टायर के पीछे ही। एक और आया।
और यहाँ पे मैं रीलोड की वजह से ठिलते ठिलते बचा। मतलब देखो मेरे पे दो गन है, दोनों में गोली खाली हो चुकी थी। पहले मैंने चौड़ में वो टोमी गन उठा ली, उसे रीलोड कद्दू भी नहीं किया, है ना। उसके बाद यार बैरल की गोली चलाते चलाते कब खत्म हुई पता भी नहीं चला, लेकिन एक बंदे को नॉक कर दिया, एक बंदा भेराउस घुस जाता है और भाई उसके बाद वो मुझे दोबारा शायद कभी नहीं मिलता। ठीक है, मतलब अभी बंदे पेलूँगा मैं, लेकिन क्या वो भेराउस वाला ही बंदा था यार, वो मुझे समझ नहीं आता। खैर मैं यहाँ पे देख के जा रहा हूँ तो आगे, क्योंकि देखो अगर वो वहां पे ठीपी भी ले रहा होगा ना तो मेरे भगते ही बाहर आएगा और मेरी सीधा पेटी बनेगी। खैर उसके बावजूद भी मैं ओपन से जाता हूँ, साइड में घुस जाता हूँ और इन्हें पकड़ता हूँ बिल्कुल।
मुझे लग रहा है। राइट साइड तेरे साइड ही।
और अपनी सप्रेसर से भरी टोमी गन से मैं इस बंदे को भी नॉक करता हूं, है ना। अब देखो सामने स्मोक बन गया है और जिसे मैंने नॉक किया था मेरे ख्याल से वो बच चुका है यहाँ पे। और ये जो बंदे मैं पेल रहा हूं ये शायद किसी और ही टीम के हैं। खैर इनकी पेटी बनाता हूं पहले,
नहीं
और इनकी पेटी पूटी बनाने के बाद यार जिस हिसाब से ये बंदा रेंग रहा है ना, मु-, मुझे दिख रहा है इसकी, इसके रेंगने में मुझे ये दिख रहा है कि इसका कोई नहीं बचा इधर पे। मतलब जोन से भी टीम का था यार आसपास तो वो कद्दू भी नहीं है, तो मैं इसकी धैड़ पैड़ पेटी बनाता हूं और सकारे उठा लेता हूं, है ना। मतलब देखो यार सप्रेसर पे बढ़िया चलती है टोमी गन, बहुत ही बढ़िया, लेकिन थोड़ा लॉन्ग रेंज में पेलने के लिए भी कोई ना कोई गन तो जरूर चाहिए। और इतने में ही आगे कोई बंदा बोट पेल रहा होता है, और यार जहां पे बोट पे अत्याचार हो रहा हो वहां पे मैं ना जाऊं, ऐसा होता नहीं है कभी। और ये वही बंदा है जिसे मैंने अपनी बैरल से नॉक किया था, है ना। भाई रिवाइव हो गए, भाई गए, भाई बच सकते थे, बिल्कुल भग सकते थे यहां से, लेकिन भाई ने बोला कि भाई मैं तो बोटों पे अत्याचार करूंगा। और यार मेरे से देखा नहीं गया, ठीक है मैं फालतू की बातें बना रहा हूं यहाँ पे। बॉट आए तो मैं भी बेरहमी से पेलता हूं उसे, लेकिन हाँ ये बंदा पेल रहा था, मतलब किल तो मेरी कम हो रही है, तो उसको पेलता हूं। एक और बॉट मुझे दिखता है, उसे पेलता हूं, और इसका टीममेट जिसने रिवाइव दिया था इस बंदे को जो बोट पे अत्याचार कर रहा था वो किधर है यार, हमें कद्दू भी नहीं मिलता। तो मैं इधर बेरहाउस की तरफ बढ़ता हूं और यहाँ पे भी वही दो स्क्वाड के बंदे धैड़ पैड़ लड़ रहे होते हैं।
उनसे ये है।
अब देखो जब मैं इधर आया ना, यहाँ पे डेढ़ पेड़ गोली चल रही थी और जिस हिसाब से ये बंदे भग रहे हैं ना भाई, मैं समझ जाता हूँ ये किसी पे रस कर रहे होते हैं। और अब उन्हें पेलने की बारी जिसपे ये दो बंदे नंगा भग के रस कर रहे थे, अंदर ही हैं वो लोग।
हाँ मेरे जैसे ही लग रहा है। हाँ मेरी साइड एक खेल भी।
अब इन दोनों बंदों ने ना कतई जाल बिछा रखा था, मतलब एक बंदा यहाँ पे इस पेटी के पीछे टीपीपी ले रहा है, एक यहाँ सामने दरवाजे में। सोचो अगर मेरा टीममेट यहाँ से घुसता तो क्या ही पेटी बनती भाई, मतलब इतने तेजी से पेटी बनती कि भाई नोक होने का दिखता ना कि भाई बंदा ऐसे लेट जाता है जमीन में घिसड़ता है यार, वो दिख, देखने को नहीं मिलता, वो सीधा पेटी। लेकिन मैं पीछे से आया तो उन दोनों की पेटी बन गई। और अब इधर पे आ गए हैं जहां पे फ्लेयर वगैरह चल रखी है, है ना, क्योंकि देखो यार जिंदगी में ए डब्ल्यू एम वगैरह जरूर चाहिए और ए डब्ल्यू एम नहीं मिलेगी तो यार हैकर कैसे बुलाएंगे लोग हमें, गलती से हेडशॉट कैसे पटकेंगे। तो मैं आ गया हूं अपना मुंह और डीपी उठा के, एक बंदे पे पहले से ए डब्ल्यू एम वो पटकाए जा रहा है और उसे मैं पटकाने की कोशिश कर रहा हूं। और पांच छह गोली बर्बाद करने के बाद मैं और ज्यादा जोश में आ जाता हूं। मतलब गोली बर्बाद हुई है यार, मुझे तमीज से रस करना चाहिए, नहीं भाई मैं अंधा भगने लगता हूं आगे की तरफ। तो देखो एक वो बंदा है जो उधर पे है, उस बंदे पे ए डब्ल्यू एम है और ये फ्लेयर का मालिक कौन है हमें अभी तक नहीं पता। मुझे इतना पता है यार जो उस पार है ना बंदा, उसकी फ्लेयर नहीं है यार, वो बंदा फ्लेयर लूटने आया है। तो मैं दोबारा स्प्रे देता हूं उस पर और वो बंदा प्री फायर की चपेट में आके दो चार गोली खा लेता है। मेरे ख्याल से दो ही लगी है, लेकिन सही है, डैमेज हो चुका है भाई को। भाई बोलते हैं कि यार मैं नहीं चाहिए, मुझे नहीं चाहिए ड्रॉप, मेरे पे ए डब्ल्यू एम है, मैं भगने की कोशिश करूंगा। तो देखो अभी वो बंदा भगेगा और भगते ही पेटी बनेगी उसकी, लेकिन फिलहाल मैं बस इस बंदे को ढूंढने की कोशिश कर रहा हूं जिसने ये फ्लेयर चलाई है यहाँ पे। तो हमारे भाई भगते हैं और भगते भगते पेटी मैं जमीन में गिरा देता हूं उनकी। और अब देखो यार ड्रॉप भी लूटना है तो वहां पे एक स्मोक फेंकता हूं और उतने में ही ड्रॉप का मालिक बुरा मान जाता है। और यार ये भी कमाल का बंदा था बहुत, मतलब मेरे ख्याल से ये बंदा उस ए डब्ल्यू एम वाले पे पीक कर रहा था, उसके बाद भाई ने थोपड़ा दिखाया नहीं। जैसे मैंने कोशिश की ना, मतलब मैंने लूटा भी नहीं, जैसे मैंने ड्रॉप के पास जाने की कोशिश की भाई खड़े हो गए। भाई ने बोला यार देखो मैं खुद नहीं लूट रहा हूं, इसका मतलब ये नहीं कि तुम लूटोगे। तो भाई खड़े होते, लेकिन भाई की खड़े होते ही हम पेटी बना देते हैं। दो बंदे रोजॉक में पहले, इस बार ज्यादा किल नहीं मिले, लेकिन देखो रोजॉक के आसपास ही एक और प्लेयर चली है, है ना। तो मैं यहाँ पे भी बेवकूफों की तरह ओपन में गाड़ी रोक देता हूं और अब यहाँ पे टाइम आ गया है ठिलने और ठिलाने का बंदों को।
भाई चटका दी साले ने।
अब देखो मेरा स्कोप होता है उस बंदे के सर पे, लेकिन असल में यार गोली जाती है गाड़ी पे, है ना। तो मेरा टीममेट नॉक हो चुका है, एट एक्स में हथियार लेता हूं और फिर ये होता है,
एक पीछे से थर्ड पार्टी कर दिया। गलती कर दिया। पक्को
और गलती से हेडशॉट भी लगता है, लेकिन यार तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। मतलब देखो यहाँ पे मेरी पेटी बननी चाहिए थी, है ना। मैं आया भाई चौड़ में गाड़ी रोकी बेवकूफों की तरह ओपन में, और सजा हमारे भाई को मिली यार, गई किल केटी सब कुछ गई भाड़ में। खैर मैं इन पे अंधा रस करता हूँ, है ना यार, ऐसे कैसे पेटी बना सकते हैं ये लोग। और इस घर के ऊपर वही बंदा है जिसने हमारे भाई की पेटी बनाई। मतलब ये भी बहुत ढीठ बंदा था मेरी तरह बिल्कुल। तब तक गोली चलाई उसने जब तक पेटी ना बनी, भले ही मैंने एडब्ल्यूएम का एक चटका पेल ही दिया था। और हमारे भाई उड़ने की नादान कोशिश करते हैं तो यार हवा में ही पेटी बना देता हूं। खैर उसके बाद इन लोगों को लूटता हूं मैं, है ना। इन पे भी डिरॉप की गनगुन होती है, कोई एम टू फोर नाइन पटका रहा था। तो यहाँ पे हीलिंग हुलिंग पेलने के बाद, अंधा लूट करने के बाद अपने टीममेट को ठिलवा दिया। शर्म के नाम पे कद्दू भी कुछ नहीं आया है मुझे। मैं यहाँ पे रुक रहा होता हूँ, लेकिन उतने में ही पहाड़ पे गोलियां चलने लगती है, ठीक वहां पे जहां पे मैं पहले रुका था ढीठ की तरह, और वहीं पे एक और ढीठ रुका होता है।
ओ भाई।
और देखो जिस हिसाब से इस बंदे को मैंने पेला ना, उसी हिसाब से ये लोग हमें पेल रहे थे तब जब मैं ओपन में खड़ा था। और इस बंदे को देख के मैं अपने आप से बोलता हूँ भाई इतना ढीठ क्यों, मतलब पता है भैया रिसक है पेटी बनने का, उसके बावजूद भी ओपन में रुकी थी गाड़ी। खैर यहाँ पे एक गाड़ी ये अटक रखी होती है ना, ये पबजी वाले चाहते नहीं कि मैं टाइम पे पहुंच जाऊं, जोन में चिकन चुकन हो जाए गलती से, तो ठोकने के बाद भी नहीं निकलती है गाड़ी। तो मैं क्या करता हूँ यार, वही टूटे फटे टायर वाली गाड़ी लेके आता हूँ और यहाँ से एक ब्रांड न्यू गाड़ी उठा के चल देता हूँ, है ना। अब देखो कौन बंदे बाकी हैं, वो बंदे बाकी हैं जिन्होंने सबसे पहले कार 98 चटकाई थी, और मेरे ख्याल से शायद मैं उनसे भी बदला ले लूंगा, क्योंकि यार उसी तरफ से आएंगे बंदे जिन पे मैं एडजस्ट उडजस्ट करता हूँ। तो यहाँ पे आ गया हूँ मैं, बिल्कुल चौड़ में आके गाड़ी रोकता हूँ, ऊपर चढ़ जाता हूँ, बस ये पता कर रहा हूँ कि यहाँ पे कोई कैंपिंग कुम्पिंग तो नहीं बिठा के बैठा है, है ना, क्योंकि यार कब कौन कहाँ पे कैंपिंग कर रहा होता है कभी पता नहीं चलता। और इस जगह पे ये गटका गुटका की जगह पे यार इतने सारे झाड़ी है ना भाई, क्या ही बताऊं।
हम्म तुझे दिखा बंदा? मुझे नहीं दिखा इसमें।
अब देखो यार झूठ ही नहीं बोलूंगा, बंदा मुझे आधे सेकंड के लिए दिखा, उसके बाद मैंने हवा में चला दी गोली। मैंने बोला यार क्या है, वैसे भी मैं ठिल जाऊंगा थोड़ी देर में, क्यों ना एमओ बर्बाद करके ठिलूं। और एक बार जब एडजस्ट हो जाता है ना झाड़ी में तो दोबारा होता है फिर।
पहले जहाँ स्कोपिंग किया था। लेफ्ट और लेफ्ट।
ओ भाई ओ भाई। ओए ये कहाँ कर दिया?
और भाई लोग देखो यार, अगर आप इस वाले झाड़ी में एडजस्ट के लिए लाइक नहीं करोगे तो यार कब कब करोगे लाइक? तो यही मौका है, यही टाइम है, पेल के रख दो लाइक के बटन को। हाँ मुझे पता है पूरा तुक्का था, सारे हेडशॉट मेरे गलती से ही लगते हैं, लेकिन यार देख के ना मजा टाइप आ गया बिल्कुल। हम्म। मतलब मुझे कद्दू भी नहीं लग रहा था। देखो पहली बार झाड़ी में एडजस्ट होता है, मैं बोलता हूँ ठीक है हो गया, लेकिन उसके बाद दोबारा अंधी झाड़ी में बिल्कुल, मतलब पहली बार तो मुझे थोड़ी देर के लिए बंदा दिखा भी था, दूसरी बार यार मुझे नहीं लगता मैंने किसी को देखा, मैंने बस गोली पेली। मतलब मेरा टीममेट मुझे बोलता है भाई जहां पे तूने पहले स्कोप खोला था वहीं पे कहीं बंदा है, मैं बोलता हूं भाई चला दो गोली, और लग जाती है यार। तो अब देखो यार इस स्क्वाड के जो भक्के आ रही थी ओपन से, उनके दो बंदों की पेटी बन चुकी है, दोनों को एडजस्ट करके पेला। तीसरे बंदे पे गलती से हेडशॉट फिर चिपका देता हूं मैं, वो भी नॉक पड़ा है धैड़ पैड़, है ना। अब बस एक ही बंदा बाकी है जो बहुत ही ज्यादा पास आके एडब्ल्यूएम पटका रहा होता है मेरे पे। और अब वो बंदा इतना पास आ चुका है कि भाई नेड नूट करे जा रहा है,
और
और हमारे भाई यहां अंदर पे आके सांप बन जाते हैं। मतलब बंदे को लग रहा होगा यार लेट जाऊंगा, है ना, एंगल नहीं मिलेगा यार, मैं तो छत के टॉप में बैठा हूं, तो बंदे को पेल देता हूं ऊपर से। और उसके बाद हमारे एक और भाई, मेरे ख्याल से यही इनमें से कोई बंदा था जो ऊजी ऊजी पटका रहा था, वो भी यही होता है, उसे भी पेल देता हूं। और तैयार हो जाओ क्योंकि बहुत ही जल्द बातचीत चालू होने वाली है हॉल पे यार, बहुत ही जल्द चालू होने वाली है।
और बात चल रही है? हाँ भाई हेलो। हाँ भाई क्या हुआ? बोलो हेलो भाई हाँ। हाँ हैकर है क्या ये? तुझे बोल रहे गंदा मार रहा है। सत्ताईस किलो हैकर।
तो अब यहां पे देखो यार, मैं तो कद्दू भी नहीं सुन पाऊंगा वो लोग क्या बोल रहे हैं, लेकिन वो बंदा जिसकी पेटी बन चुकी है, यानी कि हमारे भाई यार, वो जरूर सुन पाएंगे, है ना, क्योंकि यार जब पेटी सबकी बन जाती है, पेटी पेटी बने हुए बंदे आपस में बात कर सकते हैं हॉल पे। तो ठीक है यार, वो बताता है कि भाई क्या ही सीन चल रहे होते हैं, भाई मुझे बोला जा रहा होता है कि भैया ये तो हैकर हुकर है यार, इसने पेल के रखा होता है बंदों को। और ये जो आप देख रहे हो ना, जो मैं ये हिला रहा हूं ये स्क्रीन को, तो मैं इस टाइम पे पाउडर पेल रहा हूँ क्योंकि भाई गर्मियाँ आने वाली हैं और आपको पता है यार गर्मी आते ही क्या सीन होता है, हाथ और स्क्रीन के साथ भैया गोली लगती नहीं है, स्क्रीन कहीं पे भी हिलना डुलना चालू कर देती है। तो मैं धैड़ पैड पाउडर पेलता हूँ और स्नाइपिंग करना चालू करता हूँ दोबारा।
अच्छा इसे पता है कहाँ कहाँ बंदे हैं?
तो मेरे को ऑल पे बोला जा रहा होता है कि भैया हैकर हुकर हूं मैं, मेरे को सबकी पोजीशन पता है। खैर देखो सबका तो मुझे कद्दू भी नहीं पता, लेकिन आगे चार बंदे लेटे पड़े हैं अभी।
हाँ भाई। हैकर तुम्हें क्या लग रहा है हैकर है क्या? भाई क्या हुआ? स्किल नहीं हो सकती क्या भाई? स्किल नहीं हो सकती क्या? अच्छा नहीं खेल सकता क्या बंदा? तुम यार हैकर का नाम ले लो। अच्छा खतरनाक मार रहा है हर जगह के बंदे फोड़ दे रहे हैं। ओ भाई। इकतीस किल अच्छा।
अब देखो 31 किल तो सही है सब कुछ, लेकिन आगे ना भाई वो बंदा जो फुटपाथ समझ के गाड़ी घुमा रहा था उसने दो बंदे नॉक किए एक सिर्फ गाड़ी से। ठीक है भाई अपनी जान पे खेल के वहां पे गोलियां धैड़ पैड़ चल रही है, लेकिन भाई उसके बाद भी गाड़ी चला चला के दो बंदे कुचलते हैं। आपको पता है यार सांप के चक्कर में कितनी फटके चार हो जाती है यार, गलत ही सीन होते हैं। और उस बेचारे मेहनती बंदे के दोनों किल मैं चुरा लेता हूं यहां से सस्ती स्नाइपिंग करके, और पूरी स्क्वाड मैं सिर्फ स्नाइपर से पेल देता हूं।
जाएगा सब पे और हम पे। यूट्यूबर?
और एक और मजे की बात बताऊं आपको, देखो ये बंदा तो खैर हार मान जाता है, ये बोलता है यार हमसे ना हो पाएगा, ये बीच रास्ते में रुक जाता है या इसका नेट नशे दे देता है। और एक बात आपको बतानी थी वो ये है कि यार याद है आपको मेरे टीममेट को किसी ने कार 98 चटकाई थी जब वो हम ओपन में खड़े थे चोड़ में, और यार जिसकी मैंने किले चुराई है ना भाई वो वही बंदा होता है। ठीक है, तो उस बंदे ने हमारे एक टीममेट को पेल दिया और हमने उसकी सारी किले चुरा ली, और जो आखिरी बंदा जिंदा है ये वही बंदा है, तो बदला जरूर लेंगे।
हाँ भाई बोलो भाई। मारा? क्या बोल रहे भाई? भाई हिंदी बोलेगा समझ नहीं आ रहा भाई क्या बोल रहा है?
अरे भाई।
भाई मार यार क्या बता अब गेम गेम ही नहीं है ये पबजी मार दिया बस अब कैसे मार दिया पता नहीं। भाई पता नहीं काहे मारा।
और यार ऑल पे तो कतई अपने ही अलग ही नशे चल रहे होते, लेकिन हाँ ये बंदा भग के आ रहा होता है, ये वही बंदा होता है जो कार 98 चटकाता है और इसे भगा भगा के पेलते हैं। ठीक है, ये बस बहाना है मेरा, क्योंकि यार देखो कितनी गोलियाँ बर्बाद की मैंने, मेरे ख्याल से 10 गोली चलाई मैंने एक बंदे को पेलने के लिए, 3-4 लगी, लेकिन भैया हेडशॉट कद्दू भी नहीं लगा। और आखिर में मुझे लग रहा था यार वो जोन से ना ठिल जाए, लेकिन हाँ आखिर में पेल ही देते हैं, बॉडी शॉट लग जाता है गलती से और बंदे की पेटी बन जाती है। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते लाइक के बटन को पेलना मत भूलना यार, मतलब इतनी सस्ती स्नाइपिंग, 4 बंदे भाई, किल भी चोरी की, एडजस्ट भी कर दिया झाड़ी में, और 4 बंदों को लेट के भी पेला, लेटे हुए बंदों को भी पेला, सांप का चक्कर, मौत से टक्कर भी, सब कुछ कर दिया यार। एक लाइक तो बनता है, तो इस नीले आसमान की तरह पेल दो लाइक के बटन को, नीला टैप कर दो। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो सब सब्सक्राइब करो और भी ऐसे गलत सीन और सस्ती कमेंट्री के लिए, क्योंकि यार ये गलत सीन ना भाई हमारे साथ लगभग डेली होते भाई, डेली। मुझे नहीं पता क्यों, क्यों है ऐसा, लेकिन हाँ यार जहां पे भी मैं जाता हूँ भैया वहां पे गलत सीन जरूर होते हैं। तो यार सब्सक्राइब करना मत भूलना।